नवश्कार मैं हुआकांशा गुप्ता और आप देख रहे हैं प्रदेश बुलिटिन जिसमें हम आपको बताएंगे हमारे प्रदेश की तमाम बड़ी खबरें तो चलिए रुख करते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर इंदोर पुलिस तुआरा पिछले दिनों पांच आरोपियों पर नकली नोट के मामले में कारिवाही की गई थी इस मामले में अब पुलिस ने उजयन से एक आरोपी को पकड़ा है जिससे पूछताच में खुलासा हुआ है कि उसने उतरखंड के आसाराम बापुगे आश्रम में भी कई महीनों तक रुख कर अराधना की थी अब भी लोगों को तुलास चली रही लगा था और इसमें राजेज बर्पेटे ने एक अशोग चोहान का आईडिया बनाया था उसको भी बलाय था उससे पूछताच की थे वो उसने बदाई कि मैंसे जानता नहीं सब्सक्राइब कर देश कर चुका है और काफी जगह गूमने गया है इसमें तुरा खंड भी वता है आश्रम बापु जी यहां रुका है चार-चे मैने तो अब देरे दरे उसमें तजिक करने टीम बेची जाए इसमें पाडिस्तान सामने आ रहा है इसमें जिस इसकी जाच चल रही है जाच उपरां जो भी आएगा जाच नहीं पूसक्तान साल बरक चारण चालू किया है यह अब ही तक आया है जाच में प्र छोटा इसमें जो भी आता जाए जाए और चारवाइक जए जाए इन दौर में क्राइम ब्रांच द्वारा मुख्विर की सूचना के अधार पर एक व्यक्ति को गिरफतार किया गया है जिसके पास से लगभग 20 लाख रुपए की कीमत की चरस बरामत की गई है गिरफत में आई युवक से पुलिस पूशताश में जुटी हुई है ताकि अन्निमा आदक पदार्थू से जुड़े तसकर गिरोह के सदस्यों को पकड़ा जा सके रही है इसमें जो है एक विक्ति पकला गया है नतुनी भगत नाम से जिला वेशाली बिहार का रहने वाला है और यहां पर पकला गया है राजिन नंगर थानाशित के साथ में इससे लगभग 4 लो चारस बरामत की गई है इसने नेटवर्क बताया है कि रक्सॉल जिला जो ब कुछ लों को स्प्लाई करने आया था जिसकों की बीच में पकला गया है इससे पूछता चल रही है और इसके नेटवर्क इसने अपना खला कर रखाया इसके समन्दे आगामी कारवाई की जाएगी उजयन की नील गंगा थाना पुलीस ने गवगार टेलवे कॉलोनी में दविश्टे कर नकली नोट चलाने वाले गिरोह के तीन सदस्यों को गिरफतार किया है पिछले दिनों इंदो और पुलिस द्वारा की गई कारिवाई में नकली नोट छापने वाले गीरों के साथ मिल कर यह बदमाश काम करते हैं आर रुपियों के पास से 2,05,500 रुपए के नकली नोट बरामत किये गए हैं एड़ेसेंस भी महदे और सेस्पी महदे दोरा भी हमें मारत असन दिया गया इसके सम्मन्द में हमने एक जानकारी प्रात की कि थाना अन्रपूर्णा इंदोर में एक व्यक्ति हमांसू बर्मन को गिरफतार किया गया था युकि निलिंगा रेल्वे कॉलोनी का रहने वाला थ थी तो हमने समन्द में और शुजना डवलप किया और इसमें असके साथी लोकेश वर्मा और दो अन्य को हमने आपर पूस्ताच के बाद में हमसे 2,5,500 रुपए के नकली नोट क्योंकि 2,000 रुपए के नोट हैं 500 रुपए के नोटों के उस रूप में थे जब थी आचार स अहिता के चलते निर्वाचन आयोग के निर्देशों के अनुसार आटियों ने नाना खेडा छेत्र में इंदोर रोड पर चालानी कारवाई की है करीब 90 वहनों से 30,000 रुपए जुर्माना अवसूल कर नंबर प्लेट निकाली गई है आज के लिए इतना ही ऐसी ही तमाम खबरो को जानने के लिए आप देखते रही है मरे दुभा अशिप्रदेश कर दो